हेलो फ्रेंड्स, asmilingtuber पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि आप ऑनलाइन कैसे वृद्धावस्था पेंशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके घर में या आसपास कोई साठ साल का व्यक्ति है तो आप उसके लिए यह काम कर सकते हैं। यह सुविधा लगभग सभी स्टेट में है। आप किसी भी स्टेट में रहते हैं, वहाँ से आप उसकी ऑनलाइन वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, यह सब मैंने इस वीडियो में बताया है और आप कैसे इजीली ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ऑनलाइन वृद्धावस्था पेंशन को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। पहले आपको गूगल ओपन करना पड़ेगा। यहाँ आप जिस भी स्टेट में रहते हैं, यूपी, केरला, Haryana, Delhi, आपको अपनी स्टेट का सर्च करना होगा। ऊपर लिखना होगा old age pension Delhi, UP, Haryana या जहाँ भी आप अप्लाई करना चाहते हैं उसका नाम लिखकर आपको ऑनलाइन अप्लाई लिखना होगा। लगभग सभी स्टेट में अब यह सुविधा उपलब्ध है कि आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। जितनी भी स्टेट में यह सुविधा है, लगभग सभी स्टेट का मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप सीधे उस पर क्लिक करके अपनी स्टेट की वेबसाइट पर जा सकते हैं और वहां अप्लाई कर सकते हैं। कुछ स्टेट में आपको अपना आधार नंबर डालकर, सबसे पहले आधार नंबर डालकर आपको रजिस्टर करना होगा। उसके बाद आपको पूरा फॉर्म फिल करना होगा। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको old age pension UP online apply का करके दिखाती हूँ। लगभग सभी का सेम ही होता है फॉर्म, तो आप भर सकते हैं इजीली। तो यहाँ पर आप इस पर क्लिक कीजिए। सबसे पहले जो आता है वृद्धावस्था पेंशन यूपी की साइट है, तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ आपको पहले नंबर पर ऑनलाइन आप अपने प्रिंट निकाल सकते हैं फॉर्म का और इसे भरकर अगर आप ऑफलाइन दे सकते हैं, देना चाहते हैं तो ऑफलाइन जमा करवा सकते हैं। यहाँ हम बात करेंगे आप ऑनलाइन कैसे जमा कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको ऑनलाइन पर क्लिक करना होगा। यहाँ आपको ये चार ऑप्शन मिल जाते हैं। सबसे पहले न्यू एंट्री फॉर्म, यहाँ आपको न्यू एंट्री करनी है, फॉर्म फिल करना है। यहाँ आपको फाइनल सबमिट करना है। तीसरे नंबर पर आप अपने फॉर्म को देख सकते हैं और प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। चौथे पे यूज़र मैनुअल है। चलिए यहाँ पर हम फोर्थ पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि यहाँ क्या-क्या बताया गया है। इसमें सब कुछ बताया गया है कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, तो इसे एक बार पढ़ लेना चाहिए।
सबसे पहले आपको एक फ़ोटो की ज़रूरत है जो 20 के बी की होनी चाहिए और जे पी ई जी की फॉर्मेट में होनी चाहिए। दूसरे नंबर पर आपको बर्थ सर्टिफिकेट देना है, आयु प्रमाण पत्र। इसके लिए आप कोई भी डॉक्यूमेंट दे सकते हैं जिसमें आपकी आयु मेंशन की गई है। आप उसको भी हंड्रेड के बी में मैक्सिमम होना चाहिए और पीडीएफ की फ़ाइल में वो होना चाहिए। फिर आपको एक आइडेंटिटी प्रूफ देना है। आइडेंटिटी प्रूफ में आप वोटर आईडी, आधार कार्ड या राशन कार्ड, इन तीनों में से एक चीज़ दे सकते हैं। तो आधार कार्ड देना ज़्यादा बेटर रहेगा क्योंकि उसमें आपकी एज भी होती है और आपकी आइडेंटिटी प्रूफ में भी लग जाता है। उसके लिए भी हंड्रेड के बी और पीडीएफ फाइल। तीसरे पे आपको बैंक पासबुक देनी होगी जिसमें आपकी पेंशन आएगी। तो बैंक पासबुक की कॉपी और हंड्रेड के बी और पीडीएफ फाइल में वो भी होनी चाहिए। आपको आय प्रमाण पत्र ज़रूर देना है जो आप अपने तहसीलदार ऑफिस से बनवा सकते हैं, उसे ज़रूर बनवाना है और वो भी हंड्रेड के बी में और पीडीएफ फाइल में आपको अपलोड करनी है। आप online भी पीडीएफ फाइल में चेंज कर सकते हैं अपनी फ़ाइल को। और ये सारे डॉक्यूमेंट आपको पहले ही अपने कंप्यूटर पे या फ़ोन में रखने हैं अप्लाई करते वक्त, क्योंकि फॉर्म में आपको इनको अपलोड करना होगा। नीचे बाकी सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है, अगर आप चाहें तो एक बार इसे पढ़ सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहले नंबर पे रजिस्ट्रेशन करते हैं। यह फॉर्म आपके सामने आ गया है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना जनपद यानी अपना डिस्ट्रिक्ट चुनना है। जो भी इनमें आपका डिस्ट्रिक्ट है आप उसको चुन सकते हैं। आप अपना जगह, जैसे मैंने यहाँ पे लखनऊ चुना है वैसे ही इसके बाद निवासी, सबसे पहले आप अपनी तहसील चुन लीजिए और उसके बाद निवासी। अगर आप ग्रामीण है तो ग्रामीण, नहीं तो नगरीय है तो नगरीय चुन लीजिए। आप इसको अपना अपने हिसाब से चुन लीजिए। इसके आप जो भी नगर है उसका नाम, उसके बाद यहाँ पर आपको वार्ड नंबर, फिर आपको यहाँ पे गांव मोहल्ला जो भी है आपका उसको फिल करना है। इसके बाद आवेदक का नाम जिसके लिए आप फिल कर रहे हैं, यहाँ पर लिंग मेल फीमेल, उसके बाद पिता पति का नाम, उसके बाद मकान नंबर, लोकेलिटी, गली नंबर और पिन कोड।
और फ्रेंड्स, यहाँ पर जहाँ पर भी ये रेड कलर का स्टार मार्क लगा हुआ है, ये सारी चीज़ें कंपलसरी होती है आपको भरना। जहाँ भी ये स्टार लगे हुए हैं वहाँ भरना ही है, उसे आप खाली नहीं छोड़ सकते। उसके बाद यहाँ पर आपको पूरा पता भरना है।
उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो अपलोड करनी है। नीचे आपको अपनी श्रेणी चुननी है। आप जिस भी श्रेणी से बिलोंग करते हैं, S C, S T, O B C, general, यहाँ पे उप श्रेणी अगर कोई है तो आप उसे चुन सकते हैं, लिख सकते हैं। नीचे आपको अपनी जन्मतिथि लिखनी है। आप ऐसे अपनी जन्मतिथि आपको चूज़ करनी होगी। उसके बाद आपको यहाँ अपनी आयु, आप अपनी जन्मतिथि और आयु में से किसी एक को चुन लीजिए। इसके बाद आपको अपनी जन्मतिथि के लिए आयु प्रमाण पत्र अपलोड करना होगा। यहाँ पर पहचान पत्र, यहाँ आपको पहचान पत्र का नंबर लिखना होगा और फिर आपको अपने पहचान पत्र को अपलोड करना होगा। नीचे आपको अपना आधार कार्ड का नंबर लिखना है और यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर लिखना है। उसके बाद आते हैं बैंक डिटेल्स पर। यहाँ पर आपको अपना बैंक का नाम, बैंक की शाखा का नाम, ब्रांच नेम, यहाँ पे अकाउंट नंबर और यहाँ पर आपको अपलोड करनी है अपनी बैंक की पासबुक। इसके बाद यहाँ पर आपको आपके परिवार की कुल वार्षिक आय लिखनी है। नीचे आपको तहसीलदार द्वारा आय प्रमाण पत्र का नंबर लिखना है, या फिर अगर आप बीपीएल का नंबर है, आपके पास बीपीएल कार्ड है, तो आपको नीचे बीपीएल कार्ड का नंबर लिखना है। आपको इन दोनों में से एक चीज़ लिखनी अनिवार्य है। अगर आपके पास दोनों है तो आप दोनों लिख दीजिए। और उसके बाद आपको यहाँ से अपना आय प्रमाण पत्र अपलोड करना होगा। नीचे आपको एक कैप्चा कोड दिया गया है, आप इसको यह कैप्चा कोड इसमें लिखना होगा और आपको सेव पर क्लिक करना होगा। यहाँ मैंने फिल कर दिया है और मैं यहाँ इसे सेव कर देती हूँ। सेव करने के बाद आपको यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर दिया जाएगा। यह आपका रेफरेंस नंबर होगा। यहाँ से आप अपने भरे हुए फॉर्म का प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको पहले सब पहले सबमिट करना होगा, फाइनल सबमिट। इसके लिए आपको दोबारा से उसी पेज पर जाना होगा और दूसरे नंबर पर आपको क्लिक करना होगा। यहाँ आप अपने फॉर्म में अगर कोई गड़बड़ है तो उसे एडिट कर सकते हैं और फिर आप उसको फाइनल सबमिट करेंगे। तो इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप वृद्धावस्था पेंशन को चुनिए। नीचे आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है।
यहाँ आपको रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है। इसके बाद नीचे आपको कैप्चा कोड जो दिया हुआ है वो टाइप करना है। इसके बाद आपको सर्च पर क्लिक करना है। यहाँ पर सर्च करते ही आपको आपका फॉर्म आपके सामने मिल जाएगा। आप अगर उसमें कोई एडिट करना चाहते हैं या कोई डिलीट करना चाहते हैं तो आप उसमें कर सकते हैं। उसके बाद आप उसको फाइनल सबमिट करेंगे। यह फॉर्म आपके सामने आ चुका है, इसे अच्छे से देख लीजिए। यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि यह फॉर्म अभी संशोधन यानी करेक्शन के लिए खुला हुआ है। इसके बाद आपको फाइनल सबमिट करना ज़रूरी है। अगर आप फाइनल सबमिट करेंगे तभी यह समाज कल्याण अधिकारी के पास भेजा जाएगा। कर लीजिए, नीचे जाकर आपको कैप्चा कोड भरकर आपको फिर से सबमिट करना पड़ेगा। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपके पास ये पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको लिखा हुआ दिखेगा कि आवेदन आपके द्वारा शुद्ध व पूर्ण किया गया है, हस्ताक्षर किया हुआ, निशानी अंगूठा लगा हुआ, फाइनल सबमिट आवेदन पत्र को प्रिंट करके इसके अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ जिला समाज कल्याण अधिकारी कार्यालय में आपको जमा करना पड़ेगा और फिर वहाँ से आपको एक रसीद मिलेगी। इसके बाद अपना स्टेटस आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं कि आपकी ऑनलाइन जो रिक्वेस्ट भेजी थी वह एक्सेप्ट हुई है या रिजेक्ट हुई है, उसका स्टेटस क्या है। अगर आपने प्रिंट आउट नहीं निकाला था तो आप तीसरे नंबर पर जाकर फिर से अपना प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। यहाँ पर आप क्लिक कीजिए और आपको पूरा फॉर्म आपके सामने होगा और आप अपना प्रिंट आउट निकाल लीजिए। चलिए चेक करते हैं स्टेटस को। यहाँ पर आपके पास ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर आपको अपना रेफरेंस डालकर अपना स्टेटस चेक करना होगा कि आपकी एप्लीकेशन का स्टेटस क्या है, वो एक्सेप्ट हुई है, रिजेक्ट हुई है, रिजेक्ट हुई है तो क्यों हुई है। और दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि आपको फिर से ऑफलाइन जाकर आपको वो फॉर्म जमा करवाना है। वैसे मोस्टली में यही होता है, लेकिन इसके एक फ़ायदा भी है कि अगर आप वैसे डायरेक्ट ऑफलाइन जमा करवाते हैं तो कई बार कई बार कुछ अधिकारी से कुछ गलतियाँ हो जाती है जो आपको दोबारा से ठीक करवानी पड़ती है। लेकिन अगर आप ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं तो वहाँ पर आप खुद फॉर्म का भरते हैं, इसलिए उसमें गलती की गुंजाइश नहीं होती है और आप अपने फॉर्म को दो तीन बार चेक कर सकते हैं, उसके बाद खुद सबमिट कर लेते हैं तो वहाँ आपसे कोई गलती नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you friends.